इस वीडियो में Live Demo पूरा प्रोसेस बताएंगे CA intermediate November 23 exam form filling. बस आपको ये वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। कैसे आप लोग ca intermediate November 23 का Exam form fill करोगे, Exam form रिलेटेड सारा डाउट भी इस वीडियो में क्लियर कर देंगे। अगर आप लोग ये वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हो तो आपको दूसरा वीडियो देखने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। आपके मन में डाउट आ सकता है, लैपटॉप डेस्कटॉप से तो Exam form fill कर ही सकते, क्या मोबाइल फ़ोन से Exam form fill कर सकते हो? जी हाँ स्टूडेंट्स, आप लोग मोबाइल फ़ोन से भी Exam form fill कर सकते हैं। पहले आप लोग पूरा प्रोसेस देख लीजिए। आप चाहो तो मोबाइल फ़ोन से Exam form fill कर लीजिए या लैपटॉप या डेस्कटॉप से भी कर सकते हो। और हाँ स्टूडेंट्स, इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा ca intermediate November 23 students के साथ। हो सके तो ca intermediate November 23 के व्हाट्सअप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, क्या आप लोग मेरा हेल्प कर सकते हो? प्लीज़ स्टूडेंट्स ना मत करिएगा। आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। पहले आप लोग इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिएगा। देखने के बाद अगर आपका डाउट क्लियर हो जाता है तो कमेंट बॉक्स में thank you जरूर बोलिएगा। मुझे नहीं लगता कोई एडिशनल डाउट होगा, फिर भी कोई एडिशनल डाउट होगा तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो charteredstudies के इंस्टाग्राम पे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इंस्टा आईडी का। सबसे पहले कुछ डाउट को क्लियर कर देते हैं, आपके मन में डाउट आ सकता है। इसके बाद Exam form filling process को जानेंगे। ca intermediate November 23 का आज से Exam form filling start हो चुका है 2 अगस्त से। आखिरी डेट रहेगा 23 अगस्त और without late fine, with late fine आप लोग Exam form fill कर सकते हो 30 अगस्त 2023 तक। कोशिश ये करना है कि 23 अगस्त तक आप लोग Exam form fill कर लीजिए। लेट फाइन कितना लगेगा तो 600 एडिशनल लग जाएगा। Exam form fill करने के लिए सबसे पहले आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, आपका सेल्फ सर्विस पोर्टल वहाँ पे क्लिक कर देना, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड लिख करके लॉगिन कर लेना है। अगर आपको लॉगिन करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो कैसे लॉगिन करना है ssp portal पे मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, C R O, N R O, W R O लिखने के बाद at the rate I C I dot O R G लगाओगे, इसके बाद आप लोग पासवर्ड लिखोगे, लॉगिन हो जाएगा। फिर भी लॉगिन करने में प्रॉब्लम हो रहा है तो कैसे लॉगिन करना मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही लॉगिन करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एग्जाम फंक्शन वाले जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग एग्जाम फंक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। रजिस्टर फॉर एग्जाम आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। इसके बाद इंटरमीडिएट Exam form यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। अगर आपका फोटो और सिग्नेचर आईसीएआई गाइडलाइन के हिसाब से है तो बहुत अच्छा बात है, नहीं है तो आप चाहे तो पहले अपडेट कर दीजिए, उसके बाद Exam form fill कर लीजिए, या आप चाहो तो बिना अपडेट किए भी Exam form fill कर सकते हो। इसके लिए आपको यस पे क्लिक कर देना। अगर आपका फोटो और सिग्नेचर सब कुछ सही है तो आपको क्या करना है, यस पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक करना है। जैसे ही ओके पे क्लिक करते हो इसके बाद सीधा स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। जैसे ही स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हो इसके बाद यहाँ पे आपका सारा डिटेल फिल होगा। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। इसके बाद क्वालिफिकेशन डिटेल वाले डैशबोर्ड पे आ जाओगे, स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है आप स्टूडेंट्स को। यहाँ पे ये सारा डिटेल ऑटोमेटिक फिल होगा, आपको कुछ भी करने का जरूरत ही नहीं है।
और हाँ स्टूडेंट्स, अब ध्यान से बातें को सुन लेना, जिन भी स्टूडेंट्स को एग्जाम्पशन होगा सबसे नीचे आ जाना। तो मेरे हिसाब से एग्जाम्पशन डिटेल ऑटोमेटिक फिल होगा। अगर नहीं एग्जाम्पशन डिटेल फिल है, अगर आपको पेपर में एग्जाम्पशन है तो यस पे क्लिक करके आप लोग एग्जाम्पशन डिटेल को फिल करोगे। अगर आपको एग्जाम्पशन नहीं है तो सिंपल सा नो पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे तो आपको एग्जाम्पशन डिटेल फिल करना ही है और इसके बाद आपको एग्जाम्पशन विंडो में चेक भी करना है। जब एग्जाम्पशन विंडो ओपन होगा तो charteredstudies सबसे पहले आप लोगों को अपडेट करेगा। तो अभी से सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। सबसे पहले पूछा जाएगा क्या आपको इंग्लिश में एग्जाम देना या हिंदी में एग्जाम देना। अगर आप इंग्लिश में एग्जाम देना चाहते हो तो इंग्लिश को सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ से। अगर आप लोग हिंदी में एग्जाम देना चाहते हो तो हिंदी को सेलेक्ट कीजिएगा। मीडियम में यहाँ पे मिस्टेक मत कर देना। अगर आप लोग हिंदी सेलेक्ट करते हो तो आपको हिंदी में ही एग्जाम देना पड़ेगा और इंग्लिश सेलेक्ट करोगे तो आपको इंग्लिश में एग्जाम देना है। अब Exam form किसके लिए फिल कर रहे हो? ग्रुप वन का फिल कर रहे हो, ग्रुप टू का फिल कर रहे हो, बोथ ग्रुप का फिल कर रहे हो या यूनिट का फिल कर रहे हो। अगर आप लोग सिर्फ ग्रुप वन का एग्जाम देना चाहते हो तो ग्रुप वन को सिलेक्ट करोगे, ग्रुप टू का एग्जाम देना चाहते हो तो ग्रुप टू को सिलेक्ट करोगे, बोथ ग्रुप का एग्जाम देना चाहते हो तो बोथ को सिलेक्ट करोगे। ये स्टूडेंट्स बोथ ग्रुप का एग्जाम देना चाह रहे हैं तो बोथ ग्रुप मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद रीजन को सिलेक्ट करना है, कहाँ कौन से रीजन में आपको एग्जाम देना है, नॉर्थ साउथ ईस्ट। इसके बाद आपको स्टेट को सिलेक्ट करना है। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद एग्जाम सिटी को सिलेक्ट करना है। ये सब चीज़ आप अच्छे से सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब ध्यान से बातें को सुन लेना। मेरे हिसाब से सिंगल ग्रुप का Exam form फिल करोगे तो फिफ्टीन हंड्रेड, बोथ ग्रुप का Exam form फिल करोगे तो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। कोई भी डिक्लेरेशन फॉर्म फिल नहीं करना, सेल्फ डिक्लेरेशन I agree पे क्लिक कर देना। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करोगे पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ से आपको पेमेंट करना है। और हाँ स्टूडेंट्स, जैसे ही पेमेंट करते हो एरर शो करता है तो घबराने का बात नहीं, दोबारा से ssp portal पे लॉगिन करना। जैसे ही आप दोबारा से ssp portal पे लॉगिन करोगे इसके बाद फिर से आपको एग्जाम फंक्शन पे क्लिक करना। जैसे ही आप लोग एग्जाम फंक्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा, आपको एग्जाम फंक्शन पे ही क्लिक करना है। नीचे में सबमिट एंड पेंडिंग फॉर्म आपको शो करा, उस पर क्लिक करना, फिर इंटरमीडिएट Exam form पे क्लिक करना और यहाँ पे चेक कर लेना। पेमेंट स्टेटस में एस शो करेगा, इसका मतलब है कि सक्सेसफुल हो चुका है आपका पेमेंट। अगर एफ शो करेगा इसका मतलब है फेल्ड हो चुका है। अगर पी शो करेगा तो इसका मतलब है पेंडिंग में जा चुका है। अगर फेल्ड और पी शो करेगा तो यही जो एक्शन आई बटन पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर पेमेंट का ऑप्शन नहीं आता इसका ये मतलब Exam form सक्सेसफुल हो चुका है। एप्लीकेशन प्रिंट पे क्लिक करना है, क्लिक here PDF download कर लेना Exam form एप्लीकेशन का। सिंपल सा बात है। आपके मन में डाउट आ सकता है क्या Exam form एप्लीकेशन को स्पीड पोस्ट करना है कहीं क्या? इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं, कहीं पे सेंड करने का जरूरत ही नहीं है। इस पीडीएफ को डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकलवा करके अपने पास रख लीजिए, सिंपल सा बात है। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर हो गया। कोई भी एडिशनल डाउट है तो कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। और आपके सीए एग्जाम नवंबर 23 के रिगार्डिंग में जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट अनाउंसमेंट आएगा, एडमिट कार्ड का अपडेट आएगा, सब कुछ इस चैनल पे आएगा।
वो भी सबसे पहले। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। सारा डाउट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में thank you जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ स्टूडेंट्स, अगर आप लोग ca intermediate November 23 का टेस्ट सीरीज charteredstudies का परचेज करना चाहते हो, इसमें इनरोल करना चाहते हो, चाहे ग्रुप 1 का या ग्रुप 2 का या बोथ ग्रुप का, तो आप लोग इसमें इनरोल कर सकते हो। अभी इस पे 50% का डिस्काउंट चल रहा है। NEW50 coupon code use करना है। टेस्ट सीरीज में आप इनरोल करते हो, सीए एग्जाम पास करते हो तो charteredstudies के तरफ से गिफ्ट पैक भी प्रोवाइड किया जाता है, ट्रॉफी एंड मेडल। अगर आप लोग ca intermediate का टेस्ट सीरीज में इनरोल करते हो तो ये चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज है, सारे चैप्टर का टेस्ट होगा और लास्ट में 2 फुल पोर्शन टेस्ट होगा। तो आप लोग जल्द से जल्द इनरोल कर लीजिए। charteredstudies test series का क्वेश्चन पेपर प्रोफेशनल बनाते हैं और प्रोफेशनल ही चेक करते हैं। प्लीज़ स्टूडेंट्स जरूर इनरोल करें charteredstudies का टेस्ट सीरीज में। कैसे इनरोल करना मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। NEW50 coupon code जरूर यूज करें जिससे आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और charteredstudies test series का helpline number भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहो तो व्हाट्सएप पे बात कर सकते हो। Exam form फिल करने में कोई भी एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। अगर कोई डाउट नहीं तो प्लीज़ स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में thank you जरूर लिखिएगा। अगर आप लोग मुझसे बात करना चाहते हो तो डायरेक्ट मुझे मैसेज कर सकते हो charteredstudies के इंस्टाग्राम पे, सर्च कीजिए इंस्टाग्राम पे charteredstudies या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपके सीए एग्जाम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट, अनाउंसमेंट या एडमिट कार्ड से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगा सबसे पहले यही चैनल आप लोगों को प्रोवाइड करेगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। प्लीज़ स्टूडेंट्स सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं। और हाँ स्टूडेंट्स, एक बार फिर से बोल रहे हैं, exam form फिलिंग आज से स्टार्ट हो चुका है 2 अगस्त 2023 से। आखिरी डेट रहेगा 23 अगस्त 2023 without late fine. With late fine आप लोग exam form फिल करना चाहते हो तो 30 अगस्त 2023 तक आप लोग exam form फिल कर सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से कोशिश ये करना है कि 23 अगस्त 2023 से पहले तक आप लोग exam form फिल कर लीजिए। लेट फाइन क्यों 600 एडिशनल पे करना, तो बेटर है कि 23 अगस्त 2023 से पहले आप लोग exam form फिल कर लीजिए। जिन भी स्टूडेंट्स को फोटो और सिग्नेचर पहले अपडेट करना है तो फोटो और सिग्नेचर कैसे अपडेट करना मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है। ssp portal पे ही लॉगिन करके आप लोग अपडेट कर सकते हो। देखो आप चाहो तो exam form फिल करने के बाद अपडेट कर सकते हो, पहले अपडेट कर सकते हो, टोटली आप पे डिपेंड करता है। आईसीएआई के गाइडलाइन के हिसाब से कैसे अपडेट करना, आईसीएआई के गाइडलाइन के हिसाब से फोटो और सिग्नेचर मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लास्ट में एक बार फिर से बोलना है, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।